आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दिया हुआ है कि what part what part does the physics play in the design of running shoes. तो हम जानते हैं कि जो ईच पर्सन होता है, ईच पर्सन का जो फुट होता है डिफरेंट होता है और वो डिफरेंट तरीके से चलते भी हैं, ठीक है। तो इस टाइम क्या होता है कि जब आ, आ, लोग चलते हैं तो इस टाइम जो आ, जो लेग होता है strikes strikes the ground with a large force, with a large force. इसके कारण क्या होगा, ग्राउंड से भी इस पे फोर्स लगेगा, इसका मतलब मोमेंटम यहाँ पे प्रोड्यूस होगा। तो momentum, momentum will be large, ठीक है। तो सो इन वर्टिक इन वर्टिकल डायरेक्शन में अगर हमको मोमेंटम जीरो करना होगा, in vertical direction for momentum to be zero हमें लार्ज इम्पल्स रिक्वायर्ड होगा। A large impulse is required, a large impulse is a large impulse is required, ठीक है। उसके लार्ज इम्पल्स हमें रिक्वायर्ड होगा और उसके लिए हमें इस स्ट्रेस को रिड्यूस करने के लिए, टू रिड्यूस स्ट्रेस, हमें टाइम ऑफ जो इंटैक्ट ऑफ फोर्स होगा, time of impact of force, time of impact of force हमें बढ़ाना होगा, इंक्रीज्ड, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है, एथलेटिक्स जो शूज होते हैं उसमें फोर पार्ट्स होते हैं, four parts in athletic shoes, four parts in athletic shoes, ठीक है। उसके लिए पहला क्या होता है, अपर सेक्शन, अपर सेक्शन, दूसरा होता है इनसोल, तीसरा होता है मिडसोल, ठीक है, और चौथा होता है आउटसोल, ठीक है। अब इसमें ये होता है जो अपर्स होते हैं, अपर सोल जो ये यूजुअली जो मेड ऑफ होता है लाइट मटेरियल्स, जो अपर होता है, अपर सेक्शन ये मेड ऑफ लाइट मटेरियल्स, ठीक है। और ये जो मिडसोल, आउटसोल और ये इनसोल, तो ये मिडसोल होता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ये सैंडविच होता है इनसोल और आउटसोल के बीच में, ठीक है। तो ये क्या होता है मिडसोल, ये कसन टाइप का होता है, मिडसोल लाइक कसन्स, कुशंस, ठीक है। ये क्या कहता है, जो भी इस पे फोर्स लगता है तो ये टाइम ऑफ जो इम्पैक्ट ऑफ फोर्स होता है, time of impact of force को बढ़ा देता है, time of impact of force will be increased, और जो फोर्स इस पे लगता है फोर्स will be reduced. सो इस तरीके से जो एथलेटिक शूज होता है, इस तरीके से जो एथलेटिक शूज होता है उसमें ये फिजिक्स इस इस टाइप से बिहेव करता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।